Hi guys, what's up? So good morning everyone. So I hope कि आप सभी लोग स्टडी के साथ साथ लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। एंड आइए स्टार्ट करते हैं लेक्चर। ये ये नया लेक्चर, ये नया टॉपिक आपके साथ रहने वाला है। क्लास सेवन्थ का जैसे कि हम लोग स्टार्ट किया था कि साइंस स्टार्ट करेंगे और उसी साइंस को हम लोगों ने अब तक लगभग चैप्टर टेन तक हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया है। ये चैप्टर इलेवन है, इस इलेवन चैप्टर में हम लोग देखेंगे। और पिछला चैप्टर भी हम लोगों ने बहुत बढ़िया से डिस्कस किया था। उसके बाद ये चैप्टर है और पिछला चैप्टर हमारा रेस्पिरेशन था, तो रेस्पिरेशन के बाद हम लोग ट्रांसपोर्टेशन देखेंगे। इस तरह से अलग-अलग सिस्टम चलता रहता है साइंस में, आपको पता होगा। ट्रांसपोर्टेशन एक शब्द है, ट्रांसपोर्टेशन का मतलब क्या होता है? ऐसे तो नॉर्मली हम लोग ट्रांसपोर्ट करना, एक दूसरे स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, इसको बोल देते हैं। लेकिन as the biology student, as the science, हम लोग क्या समझते हैं ट्रांसपोर्टेशन को? तो ट्रांसपोर्टेशन को एज द साइंस हम लोग बॉडी के अंदर जो ट्रांसपोर्ट होती है चीज़ें उसको लेकर चलते हैं। जैसे कि ब्लड, तो ब्लड क्या होती है? आपके हार्ट जो पंप करता है ब्लड, और उस ब्लड को आपके बॉडी के हर एक ऑर्गेनिजम्स तक, हर एक ऑर्गन्स तक पहुंचाता है उस ब्लड को। उस ब्लड में क्या कैरी होती है, उस ब्लड, वो ब्लड क्या कैरी करके क्या ट्रांसपोर्ट करता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए बात करते हैं। जैसा कि ट्रांसपोर्टेशन का एक मैंने डेफिनेशन लिखा हुआ है, transportation of matters and substance within your body are the outside of objects in your body. Transportation and blood are removed through the other unwanted substance from the out your body. तो ये क्या है कि केवल ट्रांसपोर्टेशन आप ब्लड के तरीके से ना लीजिए कि केवल ब्लड ही आपके ट्रांसपोर्ट करती है बॉडी। ट्रांसपोर्टेशन आपकी बॉडी तभी भी करती है जब आप अपने अनवांटेड सब्सटेंस को फ्रॉम द आउटसाइड अपने बॉडी से करते हो। जैसे कि वॉशरूम जाते हैं आप टाइम टाइम टू, तो ये भी क्या है एक तरह से रिमूव करना क्या है, अनवांटेड सब्सटेंस को रिमूव करना क्या है, ये भी पार्ट है किसका, ट्रांसपोर्टेशन का। तो ये आपको बात ध्यान रखनी है कि only not blood is the part of transportation, it's also part of the transportation unwanted substance. ठीक है, तो अनवांटेड सब्सटेंस जो आप द बॉडी से बाहर करते हो वो भी क्या है आपका ट्रांसपोर्टेशन का पार्ट है। ट्रांसपोर्टेशन को हम लोग कहीं ना कहीं बायोलॉजी में या साइंस के स्टूडेंट या साइंस में आपका एक शब्द दिया गया है, एक सिस्टम जो कि सर्कुलेटरी सिस्टम, रेस्पिरेशन सिस्टम आपने पढ़ा, रिप्रोडक्शन सिस्टम भी है, आपने पढ़ कर आए हुए हो पिछले क्लास में, बाकी आगे भी पढ़ेंगे। तो ये जो सिस्टम है डाइजेस्टिव सिस्टम। तो इसी तरह से इसका भी नाम है सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम कहने का मतलब क्या है, सर्कल से क्यों रिलेट किया गया है, इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। तो इसको सर्कुलेटरी सिस्टम बोलते हैं। जब ट्रांसपोर्टेशन हमारी बॉडी के थ्रू होती है, बॉडी के अंदर होती है, उस ट्रांसपोर्टेशन को हम लोग इस सिस्टम के नाम से जानते हैं, उसको हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम बोलते हैं। आइए बात करते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम के लिए। सर्कुलेटरी सिस्टम में हमारा सबसे मेन पार्ट जो होता है पार्टिसिपेटेशन, वो ब्लड का होता है। ब्लड क्या होती है, आइए जान लेते हैं। Blood is the fluid liquid like substance like digested food from the small intestine to the other parts of your body. Transportation of the blood in your whole body, it's carry on the oxygen also in your body and the various substance. तो जो ब्लड है, यह ब्लड आपको लिक्विड फॉर्म में देखने को मिलता है। ये फ्लूइड लाइक लिक्विड सब्सटेंस है। जब भी आपकी बॉडी पे कुछ कट जाता है, कोई पार्ट्स कट जाती है, बॉडी पार्ट्स, तो वहाँ से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है। तो वो ब्लड जो निकलता है किस फॉर्म में निकलता है, वो लिक्विड के फॉर्म में निकलता है। इसीलिए इसको फ्लूइड लिक्विड सब्सटेंस बोला गया। ये डाइजेस्टेड फूड के साथ साथ स्मॉल इंटेस्टाइन से लेकर और other body of the organs तक ये जाता है हार्ट से, ठीक है। और ये चीज़ है हमारा ट्रांसपोर्टेशन जो होती है, जो ब्लड करता है ट्रांसपोर्टेशन पूरे होल बॉडी में, ये कैरी भी करता है ऑक्सीजन को भी, ठीक है। डाइजेस्टेड फूड को तो कैरी करेगा ही, जो भी मिनरल्स वहाँ से निकलेंगे, बाकी आपका ऑक्सीजन को भी कैरी करता है। तब जाकर हम कहीं ना कहीं जी पाते हैं अपने लाइफ को, और बहुत सारे वेरियस सब्सटेंस को भी ये कैरी करता है। तो ये हमारा ब्लड होता है। तो ब्लड क्या होता है एक बार क्विकली रिवीजन कर लेते हैं। तो blood is the fluid liquid substance those digested food from the small intestine to the other parts of your body and in the whole bo-, body, and it's a carry also oxygen and the various substance, ठीक है। तो ये हमारा ब्लड हो गया। ब्लड में कंपोज होता है फ्लूइड एक, जो कि फ्लूइड यानी कि जिसको हम लोग प्लाज्मा बोलते हैं। प्लाज्मा नॉर्मली आप लोगों ने सुना होगा, और प्लाज्मा कम हो जाता है किसी भी पर्सन का तो उस पर्सन की हालत काफ़ी ख़राब हो जाती है, कहीं ना कहीं फीवर आ जाता है, ठीक है, कमजोरी होने लगती है। तो प्लाज्मा बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और प्लाज्मा ना होगा होता तो हमारा ब्लड कैरी नहीं हो पाती, हमारा ब्लड सर्कुलेट नहीं हो पाता। तो सर्कुलेशन में बहुत बड़ा पार्ट है इसका, प्लाज्मा का। तो प्लाज्मा आ, कम नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा होना चाहिए। तो ये प्लाज्मा का एक लिमिटेशन होती है। तो प्लाज्मा भी हमारा रोल प्ले करता है ब्लड में। तो ब्लड को कैरी करने के लिए प्लाज्मा बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो कैरी के लिए ये प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा फ्लूइड लाइक का होता है जो कि ब्लड को कैरी करता है। जो ब्लड फ्लूइड होती है जो बहती रहती है वो प्लाज्मा के थ्रू ही बहती है, प्लाज्मा के हेल्प से बहती है। तो ये ब्लड के बारे में हम लोग ने जाना। ब्लड के टाइप्स के बारे में अगर बात करें तो ब्लड दो टाइप्स के होते हैं, आपने सुना होगा, जाना होगा, समझा होगा, आरबीसी एंड डब्ल्यूबीसी। आरबीसी का फुल फॉर्म नहीं जानते हो तो रेड ब्लड सेल और डब्ल्यूसी वाइट ब्लड सेल। क्या रेड ब्लड सेल रेड होता है? जी हाँ, रेड होता है। वाइट ब्लड सेल क्या वाइट होता है? जी हाँ, वाइट होता है, इसलिए इसका वाइट ब्लड सेल नाम पड़ा और इसका ब्लड रेड ब्लड सेल नाम पड़ा। दोनों एक तरह से सेल है, सेल्स देखा जाता है। सेल्स के बारे में अपने आगे पढ़ोगे और पढ़ा भी होगा। तो जो हमारी बॉडी है पूरी सेल से बनी हुई है, इसलिए इसको सेल के रूप में देखा गया ब्लड को भी। तो रेड ब्लड सेल और वाइट ब्लड सेल, इन दोनों को बहुत ही डिटेल में हम लोग बात करने वाले हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो आइए अब बात करेंगे ब्लड में, जैसा कि मैंने बताया आपको कि आरबीसी एंड डब्ल्यूबीसी होता है। इस ब्लड के टाइप्स में बात करेंगे कि आरबीसी का काम क्या होता है एंड डब्ल्यूबीसी का काम क्या होता है, ये दोनों का रोल क्या होता है। आरबीसी जिसको हम लोग रेड ब्लड सेल बोलते हैं, ये पता ही है आपको क्योंकि मैंने बताया अभी, ये कंटेन करता है रेड पिगमेंट, ठीक है। तो जो रेड पिगमेंट होता है उसके साथ जुड़ा होता है, और वो रेड पिगमेंट क्या होता है, वो होता है हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो नॉर्मली जो हीमोग्लोबिन होता है इसी के कारण हमारा ब्लड भी रेड देखने को मिलता है। जो रेड कलर है आरबीसी में, वो रेड कलर भी हीमोग्लोबिन के चलते देखने को मिलता है, इसीलिए हम लोग इसको रेड ब्लड सेल बोलते हैं, ठीक है। तो ये रेड पिगमेंट का नाम याद रखिएगा, haemoglobin. Haemoglobin binds with the oxygen and transport into the all parts. Haemoglobin oxygen के साथ मिलकर और ब्लड के साथ मिलकर ये ट्रांसपोर्ट होता रहता है, ठीक है। इसीलिए ब्लड हमारा रेड देखने को मिलता है। तो ये हमारा आरबीसी का एक फीचर हो गया। आरबीसी में क्या करता है, तो आरबीसी को मैंने आपको पहले ही डिस्कस कर दिया क्या करता है, क्या क्या कैरी करता है। दूसरी चीज़ कि हीमोग्लोबिन क्या है और हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर अगर जब ब्लड होता है वो क्या बनता है, तो रेड कलर का बनता है। सेकेंड चीज़ डब्ल्यूबीसी।
वाइट ब्लड सेल, इसको वाइट ब्लड सेल बोला जाता है। ये वाइट कलर का होता है, ये सेल है एक तरह से। ये करता क्या है, इसका क्या काम होता है? नॉर्मली हम लोग आरबीसी के बारे में जानते हैं, आरबीसी को देखते भी हैं। अगर कोई कट जाए, कोई चीज़ है पार्ट्स हमारी बॉडी की तो, तो आरबीसी हमको देखने को मिलता है। डब्ल्यूबीसी नॉर्मल देखने को नहीं मिलता है अधिकतर, क्योंकि ये माइक्रो कहीं ना कहीं होता है, बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी का ये सेल होता है, लेकिन इसका काम, इसका रोल बहुत ही बड़ा होता है हमारे बॉडी में। तो डब्ल्यूबीसी का होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये फाइट करता है अगेंस्ट जर्म्स एंड डिजीज। आपके बॉडी में मे बी इंटर कि आपके बॉडी में जैसे कोरोना वायरस था, तो कोरोना वायरस के समय क्या हुआ कि जिसकी डब्ल्यूबीसी कमज़ोर थी, जिसका वाइट ब्लड सेल कमज़ोर था, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा अटैक किया कोरोना वायरस। लेकिन जिसका डब्ल्यूबीसी मजबूत था तो वो कहीं ना कहीं अभी तक बचा हुआ है, कोई भी उसको डिजीज नहीं हुआ, कोई भी उसको वायरस इफेक्ट नहीं किया। यानी कि आप भी अभी तक सुरक्षित हो, बैठे हुए हो, या हम भी अभी तक पढ़ा रहे हैं, यानी दैट्स मीन्स कि हम लोगों का डब्ल्यूबीसी क्या है, मजबूत है, स्ट्रांग है। तो जितने भी पर्सन है जिनकी डब्ल्यूबीसी स्ट्रांग होती है, उनको कोई ना कोई डिजीज नहीं होती है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी क्या करता है, अगेंस्ट फाइट करता है उस डिजीज़ के या उस वायरस के या उस जर्म्स के, जो कि आपके बॉडी के लिए क्या हो सकता है, नुकसानदायक हो सकता है। तो उससे फाइट करके आपके बॉडी को प्रोटेक्ट करता है, आपको बीमार होने से प्रोटेक्ट करता है। तो एक तरह से डब्ल्यूबीसी ये काम करता है। तो डब्ल्यूबीसी का भी बहुत बड़ा रोल प्ले है आपके बॉडी के हेल्थ के पर्पज़ से। आइए बात करते हैं, एक और पार्ट है जिसको हम लोग नॉर्मली ऐसे डब्ल्यू ब्लड के पार्ट्स में लेते नहीं हैं, लेकिन इसका भी कहीं ना कहीं रोल प्ले है, बहुत बड़ा रोल प्ले है, उसका नाम है प्लेटलेट्स। अभी प्लाज्मा के बारे में बात किए तो प्लाज्मा क्या है आपको बताया मैंने, एक दूसरा रूप है प्लेटलेट्स। तो प्लेटलेट्स क्या है, ये ब्लड के पार्ट्स में ही आता है, ब्लड में ही रहता है। प्लेटलेट्स का काम क्या होता है, तो प्लेटलेट्स क्या है, the clot is the formed because of the presence of another types of the cell is blood in blood that's called the platelets. ये अलग तरह से सेल है, ये कोई डब्ल्यूबीसी का हिस्सा है नहीं है, ये डब्ल्यूबीसी में ही रहता है लेकिन एक अलग सेल है। सॉरी आरबीसी, तो आरबीसी में ही रहता है। तो आरबीसी क्या है, आरबीसी तो एक अलग सेल है, लेकिन आरबीसी का पार्ट ये नहीं है। आरबीसी में अंदर एक सेल है जिसका नाम क्या है, प्लेटलेट्स, और ये सेल एक तरह से क्लोटिंग का काम करता है, इसीलिए the clot is the formed बोला गया है। तो क्लोटिंग का काम करता है। क्लोटिंग मतलब आपको ब्लड को बहने से रोकने का काम करता है। जो ब्लड क्लोटिंग का नाम आपने सुना होगा आपने, तो ब्लड क्लोटिंग होना यानी कि ब्लड रुक जाना। कई बार डॉक्टर को उपयोग करते हैं इस शब्द का कि आपके बॉडी में ब्लड क्लोटिंग हो गया है, तो ब्लड क्या हो जाता है, रुक जाता है। तो प्लेटलेट्स क्या करता है, ब्लड क्लोटिंग का काम करता है। तो आपके मन में सवाल आया होगा कि ब्लड क्लोटिंग का काम क्या है, हमारे शरीर में अगर ब्लड रुक जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन रुक जाएगा, फिर तो हम जिंदा नहीं रहेंगे। तो ब्लड क्लोटिंग का काम वहाँ करता है प्लेटलेट्स, जहाँ पे आपकी बॉडी क्या हो जाती है, कट जाती है। अगर आपका अंगूठा कट गया, आपकी उंगली कट गई, तब तो ब्लड बहता रहेगा, अगर ब्लड क्लोटिंग नहीं होगा तो। तो इसीलिए ब्लड क्लोटिंग में प्लेटलेट्स काम करता है, आपको ब्लड को रोकने के लिए, ज़्यादा ब्लड बहने नहीं देता है। इस वजह से आपका बॉडी क्या होती है, प्रोटेक्ट रहती है, ठीक है। तो ये ब्लड क्लोटिंग का काम करता है, तो इसका नाम क्या है, प्लेटलेट्स है। तो प्लेटलेट्स भी कम नहीं होना चाहिए, आपका प्लेटलेट्स भी कम हो जाता है, आपका प्लाज्मा भी कम हो जाती है, तो आपको बीमारियां देखने को मिल जाती हैं, आप कमज़ोर होने लगते हो, आप फीवर हो जाती है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं देखने को मिलती है। तो प्लेटलेट्स का भी जांच कराना जरूरी होता है, प्लेटलेट्स हम लोग कई बार जांच कराते भी हैं। आइए बात करते हैं ब्लड वेसल्स के बारे में। ब्लड में वेसल्स होती हैं, नसें होती हैं, और नसें कई बार डॉक्टर आपको देखते हैं और उस नसों में इंजेक्शन देते हैं, फिट करते हैं। वो जो ब्लड वेसल्स होती हैं कितने प्रकार की होती हैं, तो दो प्रकार की होती हैं। एक होती है आर्टरीज और एक होती है वेनस। आर्टरीज और वेनस ये दो वेसल्स हैं, ये दोनों वेसल्स का काम अलग-अलग है। आर्टरीज क्या है, तो आर्टरीज कैरी करती है ऑक्सीजन रिच, ठीक है। तो ऑक्सीजन जो होता है, जो हम आरबीसी की बात कर रहे थे कि आरबीसी में जो ऑक्सीजन पाया जाता है, वह आरबीसी वाला जो ऑक्सीजन है उसको कैरी करता है हमारा आर्टरीज, जो कि हार्ट से कनेक्टिविटी बनाती है और पूरे पार्ट्स में, बॉडी ऑफ द पार्ट्स में ये क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है with in the high pressure, ठीक है। तो हाई प्रेशर के साथ आर्टरीज क्या करती है, आपको ब्लड को कैरी करती है ऑक्सीजन के साथ साथ। तो वो जो नस कैरी करती है उसको हम लोग उस नस को आर्टरीज बोलते हैं, ठीक है। तो इस बात को आप लोग ध्यान देनी है। और ये हाई प्रेशर के साथ करती है, इसलिए हमारा जो पंप करता है, जो हमारा हार्ट है वो पंप, तो वो हाई प्रेशर के साथ करता है, तो उसके साथ कनेक्टिविटी होती है आर्टरीज की, जो कि ऑक्सीजन को ये कैरी करता है। तो ऑक्सीजन वाले ब्लड को जो कैरी करता है उसका नाम क्या है, आर्टरीज है। तो और ये थिक होती है, ये इलेक्ट्रिक वाल्स होती है इसके अंदर, और ये थिक वाल्स होती है, ठीक है। तो थिक मतलब कि मोटी होती है थोड़ी सी, ठीक है। तो इस बात को ध्यान देना। वेनस है दूसरी चीज़, सेकेंड टाइप शब्द वेसल्स, वेनस है। वेनस क्या है? तो वेनस थिन होती है। डिफरेंट भी आपसे पूछा जा सकता है कि आर्टरीज और वेनस में क्या अंतर है। तो आर्टरीज का पहला डिफरेंट क्या है कि ये थिक होती है, थिक वाल्स वाली होती है। और वेनस में क्या है कि ये थिन वान वाल्स वाली होती है, ये पतली होती है वेनस, ठीक है। तो ये पहला अंतर था। दूसरा अंतर क्या है, आर्टरीज क्या करती है, ऑक्सीजन को कैरी करती है, उस ब्लड को कैरी करती है जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट है। लेकिन वेनस जो होती है उस ब्लड को कैरी नहीं करती है जिसमें ऑक्सीजन है, उस ब्लड को कैरी करती है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है। क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है। तो कार्बन डाइऑक्साइड वाले को ये ब्लड को कैरी करती है कौन? वेनस कैरी करती है कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड्स को, जो कि फिर से बैक टू द पेवेलियन यानी कि बैक टू द हार्ट में लेकर जाती है और वहाँ से फिर से ऑक्सीनाइट कराती है उसको और फिर से आर्टरीज का मार रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ब्लड क्या होता है, सर्कुलेट करता रहता है। और इसीलिए इसका नाम मैंने पहले ही आपको बताया कि इसका नाम सर्कुलेटरी सिस्टम है। तो सर्कुलेट करना ब्लड को पूरे बॉडी में आपके हार्ट से, जो कि आर्टरी और वेनस के बाय द हेल्प से, तो उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम बोल देते हैं। और नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं बताऊंगा हार्ट बनाकर और हार्ट में कैसे प्रेजेंट ऑफ द ये चीज़ें होती हैं, आर्टरीज और वेनस कैसे काम करती है, उसमें बहुत डिटेल में बात करेंगे। बाकी तब तक के लिए जय हिंद।